हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। Magnet Brains मतलब है फ्री एजुकेशन, मतलब कि आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है। ना ही आपको ऐसा है कि भाई दो चैप्टर पढ़ा दिए गए फिर आपसे कहा जाए कोई सब्सक्रिप्शन खरीदो, तो आपको यहां पर ना तो किसी प्रकार का कोई पेमेंट करना है, ना किसी प्रकार का कोई सब्सक्रिप्शन खरीदना है। आपको यहां पर सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे। तो हमारा आज का ये वीडियो होगा नस्लीय कल्पना लोक के आधार पर। अब ये कल्पना लोक क्या कहलाता है, इसको एक शब्द दिया गया है यूटोपिया। ये टॉपिक जो हम पढ़ रहे हैं वो कक्षा नौवीं के इतिहास का चैप्टर नंबर थ्री है, नात्सीवाद और हिटलर का उदय। उसी में हमें देखना है नस्ली कल्पना लोक का या नस्ली कल्पना लोक, या उसी को हम कहते हैं यूटोपिया। इसके पहले हमने क्या देखा था, तो इसके पिछले वीडियोस में हम देख चुके थे नस्लवादी राज्य की स्थापना। जो हमने नस्लवादी राज्य की स्थापना देख ली थी, है ना, हमने ये वाली बात देखी हुई थी। तो अब उससे क्या आ जाएगा कि जो नाज़ी लोग हैं या जो हिटलर है उनके दिमाग में एक बात आएगी, वो अपने दिमाग में एक संसार रचेंगे और उस संसार को किस आधार पर रचेंगे, नस्ल के आधार पर। तो उनके दिमाग में जो रचा गया संसार है जिसे वो नस्ल के आधार पर रचेंगे, हालांकि जर्मनी उन्होंने रच दिया था नस्ल के आधार पर, तो ऐसा ही संसार रचने का जो दिमाग में सपना आया उसको क्या कहेंगे, कल्पना लोक कहेंगे। नस्ल के आधार पर किया जाएगा, इस कारण से उसको नस्ली कल्पना लोक कहा जाएगा। क्लियर ये बात? तो अब ये नस्ली कल्पना लोक क्या है? नस्ली कल्पना लोक हमने देखा कि दिमाग में जब आता है कि हमारे दिमाग में एक बात आई है कि भैया हमें एक दुनिया में एक ऐसी दुनिया बनानी है जो नस्ल के आधार पर होगी, मतलब हम एक आदर्श विश्व बनाने का या एक आदर्श विश्व का निर्माण करेंगे। और ये निर्माण कौन करेगा, ये नाज़ी लोग करेंगे। नाज़ियों के द्वारा ये सोचा गया कि एक हम कल्पना लोक या आदर्श विश्व का निर्माण करेंगे और ये विश्व जो होगा या ये जो दुनिया बनेगी वो कातिलाना और नस्लवादी होने वाली है। कैसी कातिलाना और नस्लवादी होने वाली है? ये लोग तो खुद नहीं कहेंगे कि हम कातिल हैं, हम नस्लवादी हैं, लेकिन कातिल क्यों हैं? क्योंकि इनने दूसरी नस्लों का खात्मा किया। हमने पिछले वीडियोस में देखा यहूदियों के साथ क्या हो रहा था। आगे के वीडियो में जब हम मौत का सिलसिला देखेंगे कि कैसे लोगों को मौत के घाट उतारा जाएगा, तो वहां पर भी आपको समझ में आएगा कैसे कातिल इनको कहा जा रहा है। तो ये कातिलाना और नस्लवादी राज्य की स्थापना कर रहे थे, जिसको ये क्या कह रहे थे, कल्पना लोक या आदर्श विश्व कह रहे थे, और उस आदर्श विश्व का निर्माण इन नाज़ियों के द्वारा किया जा रहा था। अब बात आती है कि यार ये जनसंहार क्या कहलाता है और युद्ध क्या कहलाता है, ये बात को हम समझते हैं। जनसंहार का मतलब क्या है और युद्ध, इन दोनों को कहा गया कि एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। सिक्के के दो पहलू का मतलब क्या होता है, सिक्के का एक तरफ होता है हेड और एक तरफ होता है टेल, एक तरफ होती है चित्त और एक तरफ होता है पट, है ना, हेड जिसको कहते हैं, और दूसरी तरफ होता है पट।
जिसको क्या कहते हैं, टेल, टी लिख देता हूं मैं। तो कहा गया कि एक सिक्के के दो पहलू हैं, सिक्के का एक हिस्सा ये हो गया और एक एक बार में वो आ गया। तो कहा गया कि सिक्के के दोनों पहलू हैं। मान लीजिए कि चित्त है नरसंहार तो पट है युद्ध, इसका क्या मतलब है, इसको समझना है कि चित्त है नरसंहार तो पट है युद्ध, इसका क्या मतलब है, ये समझना है। सबसे पहले समझते हैं कि नरसंहार का मतलब क्या होता है, नरसंहार से मतलब क्या है, सबसे पहले ये जानते हैं। नर मतलब हो जाता है मनुष्य, नर मतलब कौन हो जाएगा, मनुष्य। नर जनरली शब्द उपयोग किया जाता है पुरुष वर्ग के लिए, तो इसमें हम किसकी बात कर रहे हैं, मनुष्यों की बात कर रहे हैं। इसमें पुरुष और स्त्री दोनों के साथ कुछ गड़बड़ होगा तो ये नर उपयोग किया जाएगा मनुष्यों के साथ। संहार मतलब उनका उद्धार कर देना। कैसा उद्धार कर देना, उनको सीधे परमात्मा से मिलवा देना, मतलब कत्ल कर देना, उनका खात्मा कर देना, वो कहलाता है संहार। तो मनुष्यों का जब बड़े स्तर पर कत्ल किया जाता है, जब इंसानों का बड़े स्तर पर खात्मा किया जाता है, उनकी हत्याएं बड़े स्तर पर की जाती हैं, उस चीज को क्या कहते हैं, नरसंहार। हम तो ये गांव के गांव अगर जब खत्म करते, एक दो गांव या 25-50 लोग मर गए तो उसको क्या कह देते हैं, नरसंहार कहते हैं कि उसने बड़ा नरसंहार कर दिया, 20 लोगों की हत्या कर दी। या हिटलर ने तो शहरों के शहर ट्रेनों में भर के गैस के चैम्बरों में कई लाख लोगों को निपटा दिया। तो ये नरसंहार का भी क्या हो गया, बहुत बड़ा रूप हो गया, नरसंहार का भी बाप हो गया, ऐसा मान लीजिए। अब ये क्यों कहा जा रहा है कि नरसंहार और युद्ध दोनों ही एक ही सिक्के के पहलू हैं? ये कहने के पीछे कारण क्या है कि दोनों का जो घटनाक्रम है, दोनों के जो शुरू होने का काम है, दोनों का जो समय है, टाइमलाइन है, वो आसपास है। युद्ध के साये में ही, मतलब युद्ध के साये में ही क्या किया जा रहा है, आपका नरसंहार किया जा रहा है। युद्ध के साये में ही आपका नरसंहार किया जा रहा है, नरसंहार हो रहा है। कैसा युद्ध के साये में? जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी, जापान और इटली ने मिलकर ब्रिटेन से लड़ाई लड़ी थी, रूस से और फ्रांस से लड़ाई लड़ी थी। तो उस जब युद्ध चल रहा था तो जर्मनी बाहर तो दुनिया भर से लड़ रहा था, दुनिया भर को यह नहीं पता था कि जर्मनी के अंदर क्या चल रहा है। वहीं जर्मनी अपने अंदर क्या कर रहा था, लोगों का सफाया, उनका नरसंहार कर रहा था। इसी इसी के पीछे क्या कहा गया है, इसी कारण से कहा गया है जनसंहार और युद्ध दोनों क्या है, एक ही सिक्के के पहलू हैं। ये बात समझ में आई कि एक ही सिक्के के पहलू क्यों कहा गया है इनको? तो एक ही सिक्के के पहलू कहने के पीछे क्या है कि जब युद्ध चल रहा था उसी युद्ध के साये में क्या कर दिया, नरसंहार कर दिया। युद्ध चल रहा था बाहर, मतलब देश के बाहर, दूसरे देशों के साथ, देशों के साथ, किसके साथ हो गया, देशों के साथ।
और नरसंहार कहां हो गया? देश के भीतर। बस समय बराबर है उस युद्ध की आड़ में, तो दुनिया को यह पता नहीं चल पाएगा। इसी कारण से इनको कहा गया कि दोनों क्या है, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। क्लियर बात? चलिए अब देखना कि अब युद्ध के जब जर्मनी अटैकिंग मोड में था, जर्मनी जब लड़ रहा था, तो जर्मनी ने क्या किया, पोलैंड को पराजित कर दिया। और पोलैंड पराजित होकर क्या होगा, पराजित होने का मतलब क्या था उस टाइम पर, जर्मनी से पराजित हुए तो पोलैंड को तहस नहस कर दिया गया, बर्बाद कर दिया गया। उत्तर पश्चिम का जो इलाका होगा पोलैंड का, उत्तर पश्चिम मतलब अगर हम पोलैंड को ऐसा गोल बना लें तो ये ऊपर वाला इलाका हो जाएगा उत्तर, और ये वाला इलाका आ जाएगा, इसको कहेंगे हम पश्चिम, वेस्ट। ये वाला इलाका हो जाएगा, इसको कहेंगे ईस्ट, और ये वाला इलाका आ जाएगा, इसको कहेंगे हम साउथ। तो ये वाला जो इलाका है, है ना, ये जो इलाका होगा पोलैंड को, इसको क्या कहेंगे, इस इलाके को ये कहलाएगा आपका उत्तर पश्चिम। तो उत्तर पश्चिम का जो इलाका था जिस पर कब्जा कर लिया था जर्मनी ने, है ना, इस उत्तर पश्चिम के इलाके पर किसका कब्जा हो गया, जर्मनी का कब्जा हो जाता है। जब जर्मनी का कब्जा होता है तो यहाँ के लोग भागने को मजबूर हो जाते हैं, अपनी धन संपत्ति संपदा घर मकान छोड़कर भागने लगते हैं। और ये सब किस लिए भाग रहे हैं, मजबूरी में भाग रहे हैं, क्योंकि जर्मनी का कब्जा हो गया है। और जो जगह खाली हुई है, जो भागेंगे ये लोग तो जगह खाली हो जाएगी, जगह खाली होगी तो क्या होगा, जर्मन साम्राज्य, जहां पर जो जर्मन साम्राज्य स्थापित किया गया था, जो अलग अलग इलाके जीते गए थे, वहां के जर्मन लोगों को लाकर यहां पर बसाया जाएगा। इसके लिए जर्मन, ये इसके लिए ये पोलैंड की जगह खाली करवाई गई थी, या इस तरीके का कुछ घटनाक्रम किया गया था। तो वहां पर क्या हुआ, जो जगह खाली हुई वहां पर जर्मन लोगों को बसाया जाना स्टार्ट कर दिया, या जर्मन लोग बसाए जा रहे थे। एक जनरल गवर्नमेंट नाम का एक इलाका आता है। जनरल गवर्नमेंट कहां पर है, पोलैंड का ही एक हिस्सा आता है। और उस पर क्या हुआ कि वहां पर पोलैंड वासियों को जानवरों के जैसे, मवेशियों के जैसे खदेड़ा गया, मारा पीटा गया और उनको वहां पर इकट्ठा कर दिया गया। इनके अलावा और जो भी अवांछित तत्व थे, जो भी अवांछित थे, सभी अवांछित तत्वों को कहां पर पटक दिया गया, इस जनरल गवर्नमेंट के अंदर पटक दिया गया, वहां पर इकट्ठा कर दिया गया। और फिर उनकी तो जो हत्या करनी है वो तो हम करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ अब हिटलर लोगों ने दिमाग क्या लगाया कि बोले जर पोलैंड के बुद्धिजीवियों को खत्म करो। अगर आप बुद्धिजीवियों को खत्म नहीं करेंगे तो फिर ये दोबारा से क्रांति खड़ी कर देंगे अपनी परंपरा वगैरह। आप, आपने देखा होगा, हमने ये देखा है, भाषा वाले कॉन्सेप्ट पर भी बात की है, तो भाषा के माध्यम से चीजों को हम जिंदा रख सकते हैं। आप जानते हैं भाषा कितना महत्वपूर्ण होती है। तो पोलैंड के बुद्धिजीवियों को क्या करो, आप हत्या कर दो। पोलैंड के बुद्धिजीवियों की हत्या के पीछे कारण क्या है, तो बुद्धिजीवी का मतलब क्या होता है, जो होशियार, जो दार्शनिक हैं, जो समाज के बारे में जानते हैं, जो धर्म के बारे में जानते हैं, जो संस्कृति के बारे में जानते हैं, लिखते हैं, लिखवाते हैं, पढ़ाते हैं और पढ़ते हैं, ये सारे काम करते हैं, उनको कहते हैं बुद्धिजीवी। उन बुद्धिजीवियों को बहुत बड़े स्तर पर मौत के घाट उतारा गया। मौत के घाट उतारने के पीछे कारण क्या था कि पोलैंड को बौद्धिक स्तर पर, मतलब जो उसकी बौद्धिक स्तरता है, लोग बौद्धिक स्तर पर सक्षम थे, तो बौद्धिक स्तर पर और आध्यात्मिक स्तर पर इनको क्या बनाया जाए, गुलाम बनाने की चाल चली गई या गुलाम बनाने की कोशिश की गई। जब बुद्धिजीवी नहीं होंगे तो आपका पुराना इतिहास नहीं बता पाएंगे, आपकी पुरानी संस्कृति नहीं बता पाएंगे, आपके पुराने धर्म का इतिहास नहीं बता पाएंगे, आपका पुराना आध्यात्म नहीं बता पाएंगे। जो नया आपके दिमाग में डाला जाएगा वही क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा। जब नया डाला जाएगा तो पुराने के बारे में बात नहीं करेंगे और नए में आपके दिमाग में डाला जाए कि आप गुलाम हैं या आप ऐसे थे, आप निम्न हैं, तो वैसा ही आप मानना स्टार्ट करेंगे। तो इनको क्या किया गया, बौद्धिक और आध्यात्मिक स्तर पर गुलाम बनाने की कोशिश की गई या गुलाम बनाने की चाल चली गई। अब ये तो बात हो गई भाई पोलैंड के अंदर जो अब जो सारा कांड हो रहा था, चल रहा था, यहां क्या हुआ। अब क्या हुआ कि आप देखना कई सारे जो लोगों को मारा गया था ना, पूरी आप, आप पूरे चैप्टर के अंदर हमने देखा हुआ था कि अवांछितों को मार रहे थे। अवांछितों में अलग अलग कैटेगरी के लोग थे, यहूदी थे, जिप्सी थे, अश्वेत थे, है ना, सभी लोगों को उसमें पॉलिश हुआ करते थे, सभी लोग उसमें हुआ करते थे और अपंग भी थे। तो जो कैटेगरी वाइज हैं, जैसे जो कोई अशुद्ध लोग हो गए, कोई मिक्स लोग हो गए, कोई पॉलिश हो गए, ये जितने भी अवांछित लोग हैं, जब इनको मारा जा रहा था तो इनके बच्चे भी होंगे, ऐसा तो होगा नहीं कि बच्चे नहीं थे, तो इनके बच्चे थे। और खास तौर से हम भी पोलैंड की कहानी देख रहे हैं। पोलैंड पर जहां पर जर्मनी ने कब्जा किया तो वहां पर ये सारे लोग अशुद्ध हो गए। तो क्या हुआ कि आर, आर्य जैसे लगने वाले पोलैंड के बच्चे, मतलब आर्यों से मिलते जुलते, आर्यों का क्या था, नीली आंखें होनी चाहिए और जो नस्ल है वैसी तो होनी चाहिए। अगर आर्य आर्यों से अगर पोलैंड वालों के बच्चे मिलते जुलते हैं तो उनको उनके माँ बाप से क्या कर लिया गया, छीन लिया गया। छीन कर उनको किसके पास भेजा गया, नस्ल विशेषज्ञ के पास, जो जांच कर कर बताए कि इसकी नस्ल सही है या नहीं है। मतलब नस्ली जांच में क्या होगा, उसकी नस्ल पर फोकस किया जाएगा कि वो आर्य है या नहीं है। अगर आर्य है मतलब वो सही पाया जाता है नस्ल में कि उसकी नस्ल अच्छी है, शुद्ध है, मतलब आर्य है या नॉर्डिक जर्मन आर्य है, तो उसको क्या करेंगे, जर्मन परिवारों में मिला लिया जाएगा, उसका पालन पोषण किया जाएगा। अगर आर्य नहीं है तो उसको अनाथ आश्रम में भेज देंगे, वैसे ही वहां पर कोई व्यवस्था नहीं करेंगे तो आने वाले समय में क्या होगा, वो बच्चा यहां पर मर जाएगा। तो ये व्यवस्था बच्चों के साथ भी की जा रही थी, उनको भी छांटा जा रहा था और उनकी भी नस्ली जांच करवाई जा रही थी। अगर है तो जर्मन परिवार में, अगर नहीं है तो अनाथ आश्रम में उसको भेजा जा रहा था। तो ये यहां पर हमने ऐसे देखा कि इस आधार पर वो क्या कर रहे हैं, अपना एक कल्पना लोक बना रहे हैं। हमने देखा नस्ल के आधार पर बना रहे हैं और बच्चों के साथ भी वो ऐसा कर रहे हैं कि भाई बच्चे क्या हों, बच्चे अगर आ रहे हैं तो रहेंगे, नहीं है तो उनको अनाथ आश्रम में भेज दिया जाएगा। क्लियर। Magnet Brains ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट डेवलप की है और अपना एक ऐप भी डेवलप किया है। ऐप को आप प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का उपयोग करने के लिए गूगल पर टाइप करें magnet brains dot com. जैसे ही टाइप करेंगे, टाइप करते ही ऐसा पेज आपके सामने खुल जाएगा। वहां पर आपके सामने ये ऑप्शन आएगा कि आपको ये सिलेक्ट करना है कि आप CBSE इंग्लिश मीडियम पढ़ना चाहते हैं, हिंदी, स्पोकन, DSC, olympiad, IIT, JEE, NEET और जैप कैप, जो भी आप देख पढ़ना चाहते हैं। मैं मान लेता हूं कि आप Hindi Medium के हैं तो आपने Hindi Medium पर क्लिक कर दिया, यहां पर इसको सेलेक्ट किया। इसके बाद फिर आपके पास ऑप्शन आएगा कि आपको क्लास को सेलेक्ट करना होगा। तो आपके सामने क्लास है तो आप कक्षा नौवीं के हैं तो आपको कक्षा नौवीं सेलेक्ट करनी है। जैसे ही कक्षा नौवीं सेलेक्ट करी तो आपके सामने सारे टीचर आ गए। अब सारे टीचर आ गए तो अब आपको करना क्या है कि भाई टीचर आ गए तो हमको सब्जेक्ट देखना है। तो जैसे ही टीचर आएंगे तो क्या करेंगे, यहां पर वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे आप तो क्या होगा, एक प्ले लिस्ट ऐसी आपकी खुल जाएगी। अब आप हर एक चैप्टर पर जाकर देख रहे हैं, चैप्टर पर क्लिक करेंगे सारे वीडियो खुल जाएंगे। जो भी टॉपिक आपको देखना है उसके सामने सब वॉच नाउ होगा। वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे, वीडियो प्ले हो जाएगा। पूरा वीडियो के देखने के बाद आपको नेक्स्ट वीडियो पर जाना है तो आप नेक्स्ट वीडियो के बटन का उपयोग कर लेंगे, यहीं से आप डायरेक्टली अगले वीडियो पर चले जाएंगे, तो आपको कोई परेशानी यहां पर होगी नहीं और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे तरीके से चलती जाएगी। Magnet Brains Hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये वीडियो प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या है, आप Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करें, जो भी वीडियोस होते हैं, जो भी सेशंस होते हैं, उन सभी को आप लाइक करें, अपने दोस्तों में जरूर से शेयर करें ताकि सभी लोग इसका फायदा उठा सकें। कमेंट करना भी ना भूलें, कमेंट कर कर भी बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।